है। Then ancient riverine riverine civilization Mesopotamia Egypt China Harappa ये सिविलाइजेशन क्या थी इनके बारे में देखना है। And then sports and entertainment तो उस लोग उस टाइम के जो लोग थे उनके स्पोर्ट्स एंड एंटरटेनमेंट के बारे में हमें देखना है। तो चलिए देखते हैं। We have seen in lesson two that written records are available in the form of inscription, manuscripts, books, etc. तो हमें यहाँ पे जो हिस्ट्री मिली है तो ये किस फॉर्म में मिली है? रिटर्न रिकॉर्ड्स में मिली है। जैसे कि इंस्क्रिप्शंस होते हैं, मैन्युस्क्रिप्ट्स होते हैं, बुक्स होते हैं, तो यहाँ पे हमें रिटर्न फॉर्म में सारे रिकॉर्ड्स मिले etcetera. For the historic period in all ancient civilization the art of writing was develop. तो इससे हमें ये पता चलता है कि एंसेंट जो सिविलाइजेशन थी उस टाइम आर्ट या फिर जो राइटिंग होती है, लिखना होता है, ये डेवलप हो चुका था कि राइटिंग स्किल उनमें आने लग, आने लगे थे। They use fully develop scripts. तो ये लोग क्या करने लगे थे, फुल्ली डेवलप जो स्क्रिप्ट होती है, स्क्रिप्ट मतलब क्या, लिपि। जैसे कि हम कोई भी लैंग्वेज होती है तो उसकी एक हर एक लिपि होती है, हम लेटर्स वर्ड्स जो यूज़ करते हैं वो ये क्या होती है, लिपि, स्क्रिप्ट होती है। तो ये लोग, ये जो लोग थे उन्होंने भी अपनी डेवलप स्क्रिप्ट बना ली थी। In other words, with the rise of ancient civilization, the new stone age came to an end and the historic period began. तो यहाँ पे हमें ये पता चल रहा है इस सिविलाइजेशन से कि न्यू स्टोन एज जो था अभी ख़त्म हो चुका था एंड हिस्टोरिक पीरियड अभी स्टार्ट हो चुका था। तो इसमें फर्स्ट हम देखेंगे व्हाट इज़ कल्चर. कल्चर क्या था या फिर कल्चर क्या है। Humans and all other animals are dependent on their environment and nature for satisfying their needs. तो जैसे कि हमें पता है ह्यूमन बीइंग से या फिर एनिमल से ये किसके ऊपर डिपेंड होते हैं, हमेशा एनवायरनमेंट पे या फिर नेचर पे हम बोल सकते हैं। हमारी जो नीड्स होती है खाने की या पानी पीने की, हवा, ये सब चीज़ें हमें कहाँ से मिलती है, एनवायरनमेंट से मिलती है। However other animals do not cause any significant change in their surrounding. तो अदर जो एनिमल्स होते हैं ये हमारे सराउंडिंग जो भी नेचर है इसको कभी भी हार्मफुल हार्म नहीं पहुंचाते हैं या फिर नुकसान नहीं पहुंचाते हैं। For example bears live in a caves and monkey live on a trees but humans build houses. तो जैसे कि बाकी के जो एनिमल्स है सराउंडिंग में एज इट इज़ रहते हैं, कोई भी चेंज करने की उन्हें ज़रूरत नहीं पड़ती है। जैसे कि हम देखते हैं कि बियर्स कहाँ पे रहते हैं, केव्स में रहते हैं जो ऑलरेडी नेचुरली बनी हुई रहती है। मंकीज़ कहाँ पे रहते हैं, तो ट्रीज़ पे, पेड़ों पे रहते हैं। बट ह्यूमंस बिल्ड हाउसेस, लेकिन हम लोग ह्यूमंस क्या करते हैं, घर बना के उसमें रहते हैं। It means that we humans change the natural character of our surroundings to some extent. तो यहाँ पे हमें ये समझ में आता है कि ह्यूमंस में इस तरीके के कैरेक्टर होते हैं कि ये क्या करते हैं, नेचर जो नेचुरली हमें थिंग्स मिलती है वो एज इट इज़ यूज़ नहीं करते हैं। हमारे सराउंडिंग को हम हमारे यूज़ के लिए क्या करते हैं, हमेशा चेंज करते रहते हैं। Humans do not eat their food in its natural form as other animals do.
जैसे कि अदर एनिमल्स क्या करते हैं, जैसे उन्हें नेचुरल नेचुरली जो चीज़ें मिलती है खाने को उसी तरीके से खाते हैं। लेकिन हम ह्यूमन बींग्स खाते हैं क्या एज it is कोई भी जो प्लांट्स है, भाजी वगैरह होती है, सब्जी जैसे कि खेती से निकाल के लाई तो वैसे ही वैसे खाते हैं क्या हम? नहीं, दे रोस्ट और कुक द फूड. तो यहाँ पर भी लोगों ने अभी क्या किया, खाना पका के खाना स्टार्ट किया था। रोस्ट मतलब क्या, पका के खाते थे। और in other words they process food stuff before eating them. या फिर हम इस तरीके से बोल सकते हैं कि फूड स्टफ को एज इट इज़ नहीं खाते थे, कुछ तो प्रोसेस करके जैसे कि उनको पका के खाना इस तरीके के करने लगे थे। They process many substances in a similar manner. तो इस तरीके के काफ़ी प्रोसेस थे जो वो लोग क्या करने लगे थे, अभी करना उन्होंने स्टार्ट कर दिया था। तो देखिए यहाँ पे हम नेक्स्ट देखेंगे work on stone, metals etcetera. तो जिस तरीके से उन्हें पता चला कि स्टोन से वो लोग अलग-अलग इंस्ट्रूमेंट, अलग-अलग टूल्स बना सकते हैं, मेटल से भी बना सकते हैं, तो यहाँ पे उन्होंने स्टोन, मेटल इस इन इनसे जो चीज़ें बनती है बनाना शुरुआत कर दी थी। To make tools and various object. तो स्टोन से, मेटल से उन्होंने क्या किया, यहाँ पे ऑब्जेक्ट्स, टूल्स बनाए। They make pots, bricks and many other things from clay. तो यहाँ पे मिट्टी से बने हुए पॉट या फिर ब्रिक्स बोल सकते हैं हम, ये चीज़ें उन्होंने बनाई थी उधर। They obtain yarn from cotton and weave cloth from the yarn. तो यार्न का मीनिंग क्या होता है यहाँ पे, धागा, थ्रेड। तो यहाँ पे उन्हें ये समझ में आ चुका था कि कॉटन से हमें धागा मिल सकता है और उस धागे से उन्होंने अभी कपड़े बनाना भी शुरुआत कर दी थी। In short according to their needs they change the form of materials available in nature. तो यहाँ पे अपने ज़रूरत के हिसाब से लोगों ने क्या किया, अभी जो भी नेचुरली मटेरियल मिल रहे हैं उसमें चेंज करके फिर उस, उसको यूज़ करना शुरू कर दिया था। They need skill to do this. तो ये सब करने के लिए उनके पास जो स्किल ज़रूरी था वो अभी डेवलप होने लगा था। They need to think and plan before they shape an object. अगर कोई ऑब्जेक्ट बनाना है उस उनको या, या फिर बनाने से पहले उसे अगर शेप देना है तो उसके बारे में वो अभी सोचने लगे थे। Then they have to put in efforts to actually shape it. तो उसके बाद वो क्या करते थे, फिर एफर्ट्स लेते थे कि उस चीज़ को हमें किस तरीके से बनाना है। यहाँ पे the tradition of thought, skills and efforts gave rise to various art. तो इसी कारण सोचने की या फिर जो स्किल थे उनमें या फिर एफर्ट लेना, ये सारी जो बातें थी इनके कारण अभी डिफरेंट डिफरेंट आर्ट्स फॉर्म होने लगे थे। Every generation handed over the knowledge of the artistic skill and tradition to the next generation. तो यहाँ पे हर एक इंसान क्या कर रहा था, जो, जो भी आर्टिस्टिक स्किल उनको पता थे या फिर जो नॉलेज उन्हें था किसी भी बारे में, जो भी ट्रेडिशन थी उनकी, वो क्या करते थे, अपने नेक्स्ट जनरेशन को सिखाते थे। With this exchange of thoughts and ideas language was enrich. तो इसी कारण जो थॉट्स आइडियाज़ को एक दूसरे से, एक से दूसरे जनरेशन में ट्रांसफ़र कर रहे थे, इसी के कारण हमारी लैंग्वेज क्या हुई, इनरिच, डेवलप होने लगी थी।
तो knowledge of various art, skills and tradition inherited from generation to generation and the way of life founded on that knowledge is what we call culture. तो जैसे कि कोई भी नॉलेज है, ज्ञान है या फिर जो कोई आर्ट है, स्किल है, ट्रेडिशन है, जो अगर एक इंसान को आता था तो वो क्या करता था, अपने बच्चों को भी, अपने जो नेक्स्ट जनरेशन है उनको सिखाते थे। तो इसीलिए एक जगह से एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में ये सारी चीज़ें ट्रांसफ़र हो रही थी और डेवलप हो रही थी। इसी को क्या कहा जाता है, कल्चर। जो एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में क्या हो रहा है, यहाँ पे ट्रांसफ़र हो रहा है, जो स्किल्स, जो आर्ट्स है लोग सीखने लगे थे, इसी को क्या बोला जाता है, culture. Ancient civilization in river valleys. तो जो एंशिएंट सिविलाइजेशन थी, अलग-अलग संस्कृतियाँ जो बन रही थी, ये कहाँ पे बन रही थी, रिवर रिवर और वैलीज में। Cultures which flourish in the new stone age were based on an agriculture way of life. जैसे कि हमने देखा है न्यू स्टोन एज में जो भी एग्रीकल्चरल, अ, चेंजेस हो रहे थे या फिर लोगों को समझ आ रही थी, ये सारी चीज़ें वहाँ पे क्या हो रही थी, अभी बढ़ने लगी थी। Fertile soil and constant water supply are essential for growing good crops. तो वहाँ पे लोगों को ये भी समझ में आने लगा था कि अगर हमें अच्छे क्रॉप्स उगाना है, उनको और भी बढ़ाना है, तो हमें फर्टाइल सॉइल की ज़रूरत पड़ेगी और पानी का सप्लाई देना भी ज़रूरी है। Naturally people in the new stone age establish their village settlements on the bank of various rivers. तो इसीलिए फर्टाइल सॉइल उनको कहाँ पे मिलेगी, रिवर साइड में मिलेगी, और पानी की उनकी ज़रूरत है वो कहाँ से पूरी होगी, रिवर से। तो इसीलिए ये लोग अपना जो सेटलमेंट थे वो कहाँ पे करते थे, रिवर साइड में। The new stone age cultures flourish along the river banks. इसीलिए जो, अ, कल्चर्स थे अलग-अलग, ये कहाँ पे फ्लरिश, कहाँ पे ग्रो हुए थे, रिवर बैंक्स में। यहाँ पे देखिए आपको एक मैप दिख रहा है, ब्लू कलर में जो दिखाई देगा आपको ये क्या है, रिवर्स है, एंड येलो जो कलर में दिख रहा है ये क्या है, एंशिएंट अर्बन सिविलाइजेशन। जैसे कि आप अगर यहाँ पे इंडिया की बात करेंगे तो यहाँ पे देखिए सिंधु नदी लिखा हुआ है, यहाँ पे ब्लू कलर में दिख रहा है आपको येलो कलर के साइड में, तो यहाँ पे क्या है, सिंधु नदी लिखा हुआ है। तो सिंधु नदी के बैंक ऑफ रिवर में, मतलब एरिया में, सिंधु नदी के किनारे पे कौन सी सिविलाइजेशन यहाँ पे हमें दिखाई दे रही है, हड़प्पन सिविलाइजेशन। अगर यहाँ पे हम बात करेंगे ये टिग्रिस एंड यूफ्रेट्स, ये जो नदियाँ यहाँ पे आपको दिखाई दे रही है इसके बीच में ये कौन सा दिख रहा है हमें, मेसोपोटामिया दिख रहा है यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे होंग ही ये नदी है, चाइना, ये यहाँ पे सिविलाइजेशन दिख रही है। उसके बाद इजिप्ट, अ, सिविलाइजेशन दिख रही है, रिवर कौन सी है यहाँ पे, नाइल। तो ये जो सारी सिविलाइजेशन हमें यहाँ पे दिख रही है, कहाँ पे दिख रही है, नदी किनारे, क्योंकि लोगों को वहाँ पे पता था एग्रीकल्चरल के लिए उन्हें फर्टाइल जो सॉइल लगेगी, पानी लगेगा, वो नदी के पास ही उन्हें मिलेगा, इसीलिए नदी किनारे ही वहाँ पे सिविलाइजेशन दिखाई दे रही है हमें। एंशिएंट सिविलाइजेशन रिवर और वैलीज।
उसके बाद देखेंगे हम in the course of time new stone age cultures gave rise to early civilization. तो यहाँ पे जो सिविलाइजेशन है हमें दिखने लगे थे। Increase in production due to various skills, the use of the wheel, flourishing trade, use of well developed scripts etcetera. तो ये सब सिविलाइजेशन अभी किस तरह से बढ़ने लगी थी कि लोगों को यहाँ पे व्हील का यूज़ किस तरीके से करना है, उसके बाद उनके पास काफ़ी सारे स्किल्स आने लगे थे और ट्रेड व्यापार भी बढ़ने लगा था। तो एंड वेल डेवलप स्क्रिप्ट, तो लिपि भाषा ये भी वहाँ पे क्या होने लगे थे, ग्रो होने लगे थे। Were the major factor responsible for the rise of the early civilization. तो ये सिविलाइजेशन होने के कुछ फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल है कि जिसके कारण जो सिविलाइजेशन है बढ़ रहे थे, ग्रो हो रहे थे। This civilization came into existence in roughly the same period, that is around 3000 BC in four region of the world. तो ये जो सारे सिविलाइजेशन है हमारे कहाँ पे दिख रहे हैं हमें, they are Mesopotamia, Egypt, the Indian subcontinent and China. तो चार जगह पे हमें ये सिविलाइजेशन दिख रहे हैं। The civilization in this four regions develop in river valleys, hence they are known as a riverine civilization. तो ये सब हमें कहाँ पे दिखाई दे रहे हैं सारे सिविलाइजेशन, नदी किनारे, तो इसीलिए उसको नाम क्या दिया है, रिवराइजन, रिवराइन सिविलाइजेशन, ये उनको नाम दिया गया है यहाँ पे। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पे एंशिएंट रिवराइन सिविलाइजेशन। तो कौन कौन सी है यहाँ पे, Mesopotamia, Egypt, China and Harappa, ये चार सिविलाइजेशन है। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे देखना है मेसोपोटामिया। तो Mesopotamia is the name of region and not of any particular country. तो ये एक रीजन का नाम है, कोई कंट्री का नाम नहीं है, जैसे कि हमने मैप में देखा था। It means the land between two rivers. तो दो रिवर्स के बीच में जो लैंड था इसको ही नाम दिया गया है यहाँ पे Mesopotamia. Ancient Mesopotamia was a land between the two rivers Tigris and Euphrates. तो ये दो नदियाँ थी जिनके बीच की जो लैंड थी वहाँ पे ये मेसोपोटामिया सिविलाइजेशन दिखाई दी थी। These two rivers mainly flow through Turkey, Syria and Iraq. Ancient Mesopotamia and great cities like Ur, Uruk, Nippur etcetera. These cities were home to very prosperous culture. तो यहाँ पे हमें ये प्रॉस्पेरियस कल्चर दिखाई देता है। उसके बाद नेक्स्ट पेज पे हम देखेंगे इजिप्ट। इजिप्ट ने कौन सी सिविलाइजेशन, ये हमें यहाँ पे देखना है। The river Nile flows through the eastern part of the Sahara desert in the north of Africa. तो यहाँ पे जो नाइल नदी है सहारा डेजर्ट से लेकर कहाँ पे नॉर्थ अफ्रीका में बहती है। One of the ancient civilization flourish along its bank. तो नाइल नदी पे एक सिविलाइजेशन दिखाई दे रहा था, उसका नाम क्या है, इजिप्शियन सिविलाइजेशन, ये नाम उसे दिया गया है। The Nile gets flooded every year. तो जो नाइल नदी है उसको हर साल क्या होता था, बाढ़ आती थी। And the land along her banks has become very fertile because of the flood deposit. तो जैसे कि बाढ़ आती थी तो बाढ़ के साथ साथ यहाँ पे मिट्टी भी आ जाती थी, तो इसके कारण ये जो नदी किनारा था वहाँ पे, ये काफ़ी सॉइल जो थी फर्टाइल थी, अच्छी थी। Also ancient Egyptian use to build small embankments on the river to store the flood water. तो ये जो इजिप्शियन लोग थे ये क्या करते थे, एम्बैंकमेंट्स मीन्स क्या, जैसे कि नदी के ऊपर हम बाँध बांधते हैं, मतलब मिट्टी से वगैरह बाँध के रखते हैं और पानी को स्टोर करके रखते हैं, तो इस तरीके के एम्बैंकमेंट्स उन्होंने क्या किए थे, बाँध के रखे थे पानी को स्टोर करने के लिए। After the soil in the flood water settle to the bottom, the water was use for irrigation. तो बाढ़ का जो पानी वो सेटल करके रखते थे, तो उसमें क्या होता था, जो सॉइल बह के आती थी पानी के साथ वो कहाँ पे बैठ जाती थी, बॉटम में। एंड जो पानी था वो इरिगेशन के लिए, जैसे कि हम एग्रीकल्चर में पानी देते खेती को, तो इरिगेशन के लिए पानी यूज़ होता था। China, The ancient civilization of China developed and flourished in the valley of the Huang He River. According to the Chinese tradition, a king named Huang Di introduced agriculture, animal husbandry, wheel carts, chariots, boats and clothing in China. तो ये जो चाइना की जो सिविलाइजेशन ये हमें कौन सी नदी पे दिखाई दे रही है, होंग हे रिवर, यहाँ पे हमें दिखाई दे रही है। और ये किंग ने क्या किया, यहाँ के agricultural, animal husbandry, wheels cart क्या होते हैं, इन सबको लोगों को इंट्रोड्यूस कराया था। Chinese people believe that his queen invented the technique of silk production and silk dyeing. तो चाइनीज लोगों का ये मानना है कि उनकी जो क्वीन है उसने क्या सिल्क प्रोडक्शन किस तरीके की किया जाता है, ये टेक्निक्स क्या किया फाइंड आउट किया, और सिल्क को डाई किस तरीके से किया जाता है। Then Luoyang B B Luoyang, Beijing and Chang'an were among the important cities of ancient China. तो यहाँ पे एंशिएंट चाइना के ये कुछ पार्ट हमें यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। उसके बाद देखिए हम नेक्स्ट देखेंगे यहाँ पे Harappa civilization. The earliest civilization on the Indian subcontinent is known as the Harappa civilization. तो इंडिया में, इंडियन सब कॉन्टिनेंट में कौन सी सिविलाइजेशन देखी गई है, Harappan civilization. It flourish in the Indus valley. ये कहाँ पे फ्लोरिश हुई थी, Indus valley. Indus is the English word for the name Sindhu. तो सिंधु नदी के ऊपर, सिंधु नदी के किनारे हड़प्पन सिविलाइजेशन फ्लोरिश हुई थी या फिर ग्रो हुई थी। Harappa in Punjab and Mohenjodaro in Sindh are the two sites of Harappan civilization. तो कौन सी साइड से यहाँ पे, पंजाब में, पंजाब एंड मोहनजोदड़ो, ये हड़प्पन सिविलाइजेशन वहाँ पे फ्लरिश हुई थी। Now they are in Pakistan. अभी वो कहाँ पे है, पाकिस्तान में है। Lothal and Dholavira in Gujarat and Kalibangan in Rajasthan are among the famous sites of Harappan civilization in India. तो इंडिया में हड़प्पन सिविलाइजेशन हमें कहाँ पे दिखाई दे रहा है, लोथल एंड धोलावीरा, वो कहाँ पे है, गुजरात में, एंड कलीबंगन कहाँ पे, राजस्थान में है। Cities of this civilization are well known for their systematic town planning. तो ये जो हड़प्पन सिविलाइजेशन ये किसके लिए फेमस कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पे सिस्टमेटिकली टाउन प्लान किया गया था। The houses were built in a blocks created by parallel roads that cross each other at a right angle. तो इनके जो घर बनाए जाते थे वो किस तरीके से कि पैरेलल रोड के साइड में घर को बनाया जाता था, जिस, जिसमें एग्जैक्टली राइट एंगल हमें दिखाई देता था। Huge granaries and spacious houses were the special feature of the cities. तो ये सिटीज़ की जो फीचर्स थे, कैरेक्टरिस्टिक थे, ये क्या थे कि बड़े बड़े घर होते थे वहाँ पे। There were bathrooms and latrines in every house and cover drainage system which indicates a concern for public hygiene. तो जो एग्जीक्यूशन हुआ उसमें लोगों को ये भी पता चला कि उस टाइम लोग बड़े बड़े घर तो बनाते ही थे, लेकिन वहाँ पे सेपरेट उनके बाथरूम्स एंड लैट्रिन्स की भी फैसिलिटीज़ वहाँ पे थी। तो इससे ये पता चलता है कि लोग अपने हाइजीन के बारे में कैसे थे, जागरूक थे वहाँ पे। There were carefully constructed private and public wells. तो उन वहाँ पे पब्लिक एंड प्राइवेट वेल्स भी बनाए गए थे। And the cities were divided into.